सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा ध्येय IAS team की ओर से आपका स्वागत करता हूँ Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आज के वीडियो में मैं दो टॉपिक डिस्कस कर रहा हूँ। पहला जो टॉपिक है, इसमें हम बात करेंगे चीन के खिलाफ अमेरिका के द्वारा उठाए गए बड़े कदम पर। समझने का प्रयास करेंगे कि अमेरिका ने चीन के किस दुखती हुई रग पर हाथ रख दिया है, जिसे अमेरिका के द्वारा अब तक का सबसे बड़ा कदम बताया जा रहा है, क्योंकि जो कदम उठाया गया है वह छह दशक में पहली बार हुआ है, अर्थात चाइना की स्थापना के बाद से अब तक का यह सबसे बड़ा कदम माना जा रहा है। समझेंगे आखिर पूरा मामला है क्या। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे भारत में पेट्रोलियम और गैस के उत्पादन पर, और समझने का प्रयास करेंगे कि भारत सरकार पेट्रोलियम और गैस के गिरते हुए उत्पादन को बढ़ाने के लिए कौन-कौन से प्रयास कर रही है, किन क्षेत्रों में कर रही है, अभी हालिया घटनाक्रम क्या हुआ है। आइए इन्हीं दोनों खबरों को एक-एक करके विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे चीन के खिलाफ अमेरिका के द्वारा उठाए गए बड़े कदम पर, लेकिन इसको हम तभी समझ पाएंगे जब हमारा बैकग्राउंड क्लियर हो, इसलिए थोड़ा सा टॉपिक को बैकग्राउंड से जोड़ते हुए हम आगे बढ़ेंगे। आपके स्क्रीन पर इंडिया का मैप है और इंडिया के नॉर्थ में अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको लिखा दिखाई देगा तिब्बत, और तिब्बत जो लिखा है वो ब्रैकेट में लिखा है, वह उसके साथ लिखा है एक सब चाइना। दरअसल है क्या कि यह जो इंडिया से लगा हुआ क्षेत्र है यह कभी ऑटोनॉमस एरिया हुआ करता था, स्वायत्त क्षेत्र हुआ करता था, जिसको हम तिब्बत के नाम से जानते थे। लेकिन अब उस पर क्या है, चाइना का कब्जा है, और ये जो चाइना का कब्जा है इसकी स्टोरी पर हम नहीं जाएंगे कैसे क्या हुआ, लेकिन बस हमें समझना है कि आखिर अमेरिका ने चीन के खिलाफ जो कदम उठाया है उसका बैकग्राउंड क्या है। चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की सत्ता की शुरुआत 1 अक्टूबर 1949 से हुई थी, जब कम्युनिस्ट नेता माओ से तुंग ने क्या किया था, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना की थी, और इसी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को हम चीन के नाम से जानते हैं। तो जो माओ से तुंग था, जैसे ही सत्ता पर आया, इसकी नज़र पहले से ही तिब्बत पर थी, और इसने क्या किया कि तिब्बत पर कब्जा करने की जो रणनीति थी उसको तेज कर दिया, और इसमें इसने सहयोग लिया सेना का, और सेना को खुली छूट दी कि तिब्बत पर किसी भी हाल में हमें क्या करना है, पूरा नियंत्रण स्थापित कर लेना है। अर्थात यहाँ पर जो सरकार है, यहाँ पर जो लोग हैं, जो सरकार चलाते हैं, उनकी उनकी जो स्वायत्तता है उसको समाप्त कर देना। और इसी के कारण यहाँ पर जो चाइना की सेना थी उसके द्वारा कत्लेआम मचाया गया और धार्मिक सांस्कृतिक नरसंहार तक किया गया। धार्मिक सांस्कृतिक नरसंहार का मतलब है कि धर्म विशेष के लोगों को क्या करना, उनको मारना, उनकी संख्या को कम करना। तिब्बत प्रशासन जो वहाँ था वह दलाई लामा जो है कि चला रहे थे अपने समर्थकों के साथ, लेकिन जो दलाई लामा के पास जो सरकार थी और उसके पास जो डिसीजन लेने की क्षमता थी वह काफ़ी कम थी, क्योंकि चाइना ने क्या किया था, अधिकांश क्षेत्रों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था। बावजूद उसके दलाई लामा किसी भी तरह से अपनी सरकार को चला रहे थे, लेकिन हुआ क्या, जो माओ से तुंग था इसने क्या किया कि जो दलाई लामा की सरकार थी, जो उस सरकार को थोड़ी सी भी स्वायत्तता मिली थी, अब उसने ठान लिया कि इसको पूरी तरह से समाप्त करना है और तिब्बत को उसी तरह से शासित करना है जैसा कि वह चाइना के अन्य क्षेत्रों को करते आया था। फलस्वरूप क्या हुआ कि दलाई लामा को भी खत्म करने का निर्णय लिया गया। और आपको पता है कि दलाई लामा सिर्फ यहाँ पर एक पद नहीं है, इसका एक बहुत बड़ा धार्मिक महत्व है, हम उसमें नहीं जाएंगे। कुल मिलाकर दलाई लामा पर जब हमले होने लगे तो इससे बचने के लिए 31 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को दलाई लामा ने लगभग अस्सी हजार तिब्बती लोगों के साथ अरुणाचल प्रदेश के तवांग मठ में शरण ली और इस तरह से यह किसी भी तरह से अपनी जान बचाकर जो है कि भारत पहुंचे। जब तिब्बत से यह लोग आए तो भारत ने इनको न सिर्फ शरण दिया बल्कि इनका आतिथ्य सत्कार भी किया। जबकि भारत ने जो है कि तिब्बत के संदर्भ में कहा था, यह मान लिया था कि ठीक है, इस क्षेत्र को हम मानते हैं कि यह क्या है, चाइना का एक भाग है। हालांकि कई बार यह देखा गया है कि भारत की यह जो रणनीति थी, जो ये पंचशील सिद्धांत का कॉन्सेप्ट था, या फिर जो स्वायत्त तिब्बत क्षेत्र को चाइना का भाग ले, मान लेने की जो रणनीति थी, वह काफ़ी उल्टी साबित हुई, जैसा कि आपको पता है 1962 के वॉर में हमको देखने को मिली। खैर, भारत में जब ये लोग आए तो भारत ने इनको शरण दी और सिर्फ इनके सामने एक शर्त रखा, वह था कि भारत की धरती से चीन के खिलाफ कोई आप ऐसी गतिविधि को अंजाम मत दीजिएगा जिससे शत्रुता बढ़ती है, या फिर दूसरे शब्दों में कहें कि आप हमारे यहाँ रह सकते हैं, आतिथ्य के रूप में रह सकते हैं, लेकिन आपको चाइना के खिलाफ यहाँ से कोई एक्टिविटी को अंजाम नहीं देना है जिससे भारत और चाइना के रिश्ते बिगड़े। तिब्बत से आए लोगों को कई राज्यों में बसाया गया, लेकिन इनका जो मुख्य केंद्र बना वह बना धर्मशाला से सटा हुआ क्षेत्र जिसका नाम है मैक्लोडगंज। और यहाँ पर तिब्बती लोगों की संख्या ज़्यादा होने के कारण इसे छोटा ल्हासा के नाम से जाना जाता है।
दलाई लामा ने मैकलोडगंज में सेंट्रल तिब्बतियन सेक्रेटेरिएट गांगचेन क्योसिंग की स्थापना की। इसे केंद्रीय तिब्बत प्रशासन के नाम से जाना जाता। अर्थात दलाई लामा जब यहाँ पर इंडिया में आ गए तो उन्होंने एक निर्वासित तिब्बती सरकार की स्थापना की और इसे जानते हैं हम केंद्रीय तिब्बत प्रशासन के नाम से। और उनके शब्दों में कहें तो इसका पूरा नाम है सेंट्रल तिब्बतन सेक्रेटेरिएट गांगचेन क्यांगसोंग। इसी उन्होंने स्थापना की। यह एक क्या है, निर्वासित सरकार है। निर्वासित सरकार से तात्पर्य इस प्रकार की सरकार से होता है जिसको उसके क्षेत्र से हटा दिया गया। तो स्वाभाविक है दलाई लामा जब यहाँ पर आए तो जो तिब्बत में लोग रह गए थे या जो उनके साथ लोग आए, उन्होंने क्या किया, अनुरोध किया और कहा कि हम आपसे ही शासित होना चाहते हैं, तो आप क्या करिए, एक सरकार की स्थापना कीजिए। और इन्होंने जिस सरकार की स्थापना की उसको हम जानते हैं केंद्रीय तिब्बत प्रशासन के नाम से जानते हैं। यह क्या है, एक निर्वासित सरकार है और इसके पास पुलिस और सेना नहीं है, लेकिन इसके पास सभी विभाग और सभी मंत्रालय हैं, अर्थात पूरी तरह से सरकार के रूप में कार्य करती है। और जो दलाई लामा हैं इसके पथ प्रदर्शक हैं, अर्थात इस सरकार में प्रधानमंत्री होते हैं, गृह मंत्री होते हैं, विदेश मंत्री होते हैं, शिक्षा मंत्री होते हैं। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री होते हैं, इनके प्रधानमंत्री को तिब्बती भाषा में बोला जाता है सिक्योंग। अर्थात अगर आपको कोई तिब्बती भाषा में कहता है कि हमारे सिक्योंग है, तो यह कहना चाहता है कि वह उसके क्या है, प्रधानमंत्री। वर्तमान समय में इस सरकार के जो प्रधानमंत्री हैं या जो सिक्योंग हैं वह है लोबसांग सांगे, और यह है दार्जिलिंग भारत के हैं। और यह क्या करते हैं, इस सरकार के मुखिया हैं और इन्होंने पूरा अपना एक सरकार बना रखा है और इनकी प्रशासन, इनकी सरकार को 11 देशों में इनके कार्यालय इन्होंने खोल रखे हैं। मान्यता जो है कि बहुत कम देशों के द्वारा दी गई है और इसके पीछे का कारण यह है कि वह चाइना जो है कि बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप करता है, लेकिन फिर भी केंद्रीय तिब्बती प्रशासन जो है कि इनके 11 देशों में कार्यालय हैं। केंद्रीय तिब्बती जो प्रशासन है या जो पूरी ये निर्वासित सरकार है, इसका मानना है कि ऐतिहासिक रूप में तो उनके साथ गलत हुआ ही है, वर्तमान समय में भी चीन क्या कर रहा है, तिब्बत के साथ नस्लीय भेदभाव कर रहा है। और वह इस वजह से कर रहा है क्योंकि तिब्बत और चीन के लोगों में क्या है, नस्ली अंतर है। जैसे कि इनका उदाहरण ये देते हैं कि मकाऊ और हांगकांग में चीनी मूल के लोग रहते हैं, इसी के कारण चीन ने वहां पर स्वायत्तता दे रखी है, जबकि तिब्बत को कोई स्वायत्तता नहीं मिली हुई है। इस निर्वासित सरकार का सिर्फ इतना प्रयास रहता है कि उनको इतनी स्वायत्तता मिले जिससे वह अपना धार्मिक सांस्कृतिक जो अस्तित्व है उसको बचा रखे। अर्थात यह यह नहीं कहते हैं कि हमें क्या हो जाए, जो है कि तिब्बत बिल्कुल चाइना से मुक्त हो जाए, क्योंकि इनको भी पता है कि वर्तमान समय में चीन जितना मजबूत है ये संभव नहीं है कि वह इसको छोड़ दे और तुरंत एकदम स्वतंत्र देश के रूप में इसको मान्यता दे दे। लेकिन बस यही चाहते हैं कि इनको इतनी स्वायत्तता जरूर मिले जिससे प्रमुख मुद्दों पर यह निर्णय ले सकें। यह सेना और प्रशासन से संबंधित चीज़ों को नहीं चाहते। लेकिन चीन जो है कि न तो इस सरकार अर्थात जो केंद्रीय तिब्बती सरकार मैक्लोडगंज में बनाई गई, न तो इसको मान्यता देता है और ना ही किसी देश को इस सरकार को मान्यता देने का इजाज़त देता है। चीन का मानना रहा है कि तिब्बत पूर्ण रूप से उसका भाग है और किसी भी सरकार या संस्था को इसमें हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं है। वहीं केंद्रीय तिब्बती प्रशासन का मानना रहा है कि चूंकि ये पूरा क्षेत्र उन्हीं का रहा है, चाइना ने कई बार इस पर आक्रमण किया, कई बार हारा भी है, कुछ कुछ समय यह चाइना प्रशासन के अधीन रहा है, लेकिन हमेशा उसका भाग नहीं रहा और इस तरह से स्व जो है कि एक स्वायत्त, एक स्वतंत्र क्षेत्र रहा है, तो उसको स्वायत्तता मिलनी चाहिए। अब हुआ क्या है कि डोनाल्ड ट्रंप का जो कार्यकाल आता है इसमें कई प्रकार के डेवलपमेंट होते हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा डेवलपमेंट यह होता है कि चाइना अमेरिका के जो तनाव हैं वो काफ़ी बढ़ जाते हैं और ट्रंप प्रशासन ने चीन को घेरने के कई प्रयास किए। इसमें से एक प्रयास ये भी था कि तिब्बती लोगों के अधिकारों की बात जो है कि ट्रंप प्रशासन करने लगा और इसी के तहत क्या हुआ, कई प्रकार के उन्होंने कदम उठाए। तो जैसे डोनाल्ड ट्रंप के प्रशासन ने क्या किया, उन चीनी नागरिकों और अधिकारियों के अमेरिका में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा रखा है जो तिब्बती समुदाय के मानवाधिकार हनन के आरोपी हैं, अर्थात जिनको तिब्बती समुदाय के लोग मानते हैं कि इन्होंने तिब्बती समुदाय के साथ गलत किया है, उनको अमेरिका में प्रवेश से प्रतिबंधित कर रखा है जो है कि डोनाल्ड ट्रंप प्रशासन ने। ट्रंप प्रशासन ने कई बार चीन को यह चेतावनी भी दी है कि वो चीन को यह सुनिश्चित करना होगा कि तिब्बती लोगों के मानवाधिकार का हनन वह ना करे, तिब्बत को न्यूक्लियर डंपिंग का हब ना बनाए, क्योंकि तिब्बती लोगों का कहना है कि जो भी न्यूक्लियर वेस्टेज मटेरियल होते हैं या जो भी कूड़ा करकट होता है चाइना की मुख्य भूमि का, वो तिब्बत में लाकर फेंक दिया जाता है, जिससे यहाँ की नदियाँ, यहाँ का जल, यहाँ का सभी कुछ प्रदूषण हो रहा है और एक तरह का तिब्बती जो क्षेत्र है यह क्या हो रहा है, न्यूक्लियर जो है कि डंपिंग हब बनता जा रहा है। तो ट्रंप प्रशासन ने कई बार ये कहा। जुलाई 2020 में अमेरिका ने यह भी घोषणा की कि वह एक मिलियन डॉलर की सहायता केंद्रीय तिब्बती प्रशासन जो कि इंडिया में है उसको जो देंगे। ये पहली बार हुआ था, अर्थात चाइना के अस्तित्व में आने के बाद या फिर दलाई लामा के भारत में आने के बाद पहली बार ऐसा हुआ जब यह कहा गया, अमेरिका ने यह कहा कि हम इस सरकार की फंडिंग करेंगे। इस सरकार की फंडिंग करने का मतलब क्या है, उसकी मान्यता को हम जो है कि प्रमाणित कर रहे हैं, उसको हम मान्यता दे रहे हैं और हम यह कहना चाहते हैं कि इस सरकार का भी अस्तित्व क्या होगा, रहना चाहिए। ये जो पैसा एक मिलियन डॉलर की घोषणा की गई, यह पैसा United State Agency for International Development के द्वारा दिया गया और ये पहली बार हुआ था। जब यह हुआ तो चीन ने इसमें क्या किया, विरोध प्रदर्शित किया। जब अमेरिका ने कहा कि न्यूक्लियर हब नहीं बनाना चाहिए, डंपिंग हब नहीं बनाना चाहिए तिब्बत, तब भी जो है कि चीन ने जो है कि चेतावनी दी अमेरिका को कि आग के साथ ना खेल, कई पर। लेकिन ट्रंप जो है कि यहाँ पर जो है कि वह चाहते थे कि वह क्या करें, जो तिब्बत के क्षेत्र में जो कुछ भी हो रहा है उसके संदर्भ में कोई मजबूत निर्णय लें, और उसी के तहत उन्होंने क्या किया है, जो यहाँ की जो निर्वासित सरकार है उसकी फंडिंग करने का निर्णय लिया। और इसके बाद अमेरिका के ट्रंप प्रशासन ने एक और महत्वपूर्ण निर्णय लिया, वह यह था कि उन्होंने एक अधिकारी ही बना दिया जिसका नाम है US official on Tibetan issue. और यह जो अधिकारी है इसको नियुक्त किया गया। उद्देश्य इसका क्या था कि तिब्बती मुद्दों पर अमेरिका की तरफ से नजर रखेगा कि तिब्बती समुदाय के खिलाफ चाइना कोई गतिविधि तो नहीं कर रहा, कोई व्यक्ति तो नहीं कर रहा। अब सोचिए, जिस सरकार को या जिन लोगों को चाइना जो है कि मान्यता ही नहीं देता है, वह दलाई लामा का नाम सुनते ही क्या होता है, खौल जाता है। ऐसे में क्या होगा, जब एक सर अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी वो अमेरिका के द्वारा, तो क्या होगा, चाइना नाराज तो होगा ही। लेकिन उससे भी बड़ा कदम उठाया गया है। हाल ही में ट्रंप प्रशासन ने तिब्बत के संदर्भ में सबसे महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के प्रधानमंत्री, जिनका नाम मैंने बताया, उनको क्या किया, व्हाइट हाउस आमंत्रित किया और कहा कि आप हमारे जो तिब्बती मुद्दों के हमने अधिकारी को बना रखा है उनके साथ मीटिंग करिए। अर्थात न सिर्फ यहाँ ये जो निर्वासित सरकार के प्रधानमंत्री हैं लोबसांग सांगे, इनको आमंत्रित किया, बल्कि उनकी मीटिंग भी करवाई, उनसे कंसर्न भी कहा कि आप अपनी बात रखिए और हम मिलजुल कर क्या करते हैं, आपके लिए कार्य करते हैं। इस तरह से यह जो मीटिंग करवाने का कार्य हुआ है, ये छह दशक में पहली बार हुआ है, आज से पहले कभी नहीं। अर्थात डोनाल्ड ट्रंप जाते जाते क्या है, चाइना को यह जो पूरा तिब्बत का कॉन्सेप्ट है, तिब्बत को लेकर जो उसकी शांति थी या उसका जो वर्चस्व था उसको तोड़कर यह जाना चाहते हैं। इसी के साथ ट्रंप प्रशासन ने दलाई लामा को भी व्हाइट हाउस में आमंत्रित किया है और अमेरिकी संसद को संबोधित करने के लिए कहा है। अब सोचिए, दलाई लामा कहीं भी जाते तो उनका विरोध जो है कि चाइना उस देश के खिलाफ करता है और यहाँ पर आमंत्रण दिया गया और वो भी एक प्रस्ताव के द्वारा, और कहा गया कि आप अपनी बात रखिए, अमेरिका आपके साथ खड़ा होगा। सोचिए ये चाइना के खिलाफ कितना बड़ा कदम माना जा रहा है। अब यह जो प्रस्ताव पास किया गया था संसद में कि दलाई लामा आकर यहाँ पर अपनी बात रखें, हम उनके साथ एकजुटता प्रदर्शित करेंगे, इस प्रस्ताव में यह भी कहा गया है कि जो तिब्बत है, अमेरिका क्या करता है, तिब्बत की स्वायत्तता का समर्थन करता है, जबकि इसी तिब्बत को जो है कि चाइना ने क्या है, मान लिया, चाइना का मान लिया गया था अमेरिका के द्वारा। अर्थात जब क्या किया, चाइना ने तिब्बत पर कब्जा किया तो अमेरिका ने कोई विरोध नहीं प्रदर्शित किया और अभी तक वह मानता था कि ठीक है ये तिब्बत आपका इशू है, लेकिन अब उसने कहा है कि तिब्बत की स्वायत्तता का हम समर्थन करते हैं। अमेरिका द्वारा एक रिपोर्ट प्रकाशित कर चीन को एक खतरनाक स्टेट के रूप में प्रस्तुत किया गया है और इस रिपोर्ट का जो नाम है the element of China challenges, जिसे पब्लिश किया गया है the policy planning staff office of the secretary of state के द्वारा प्रकाशित किया गया। और इसमें कहा गया है कि चीन जिस तरह से तिब्बत या उइगर समुदाय वाले क्षेत्रों में, जो शिनजियांग प्रांत वाले क्षेत्र हैं, कई जगह जो मंगोलिया से लगे क्षेत्र हैं, वहां पर क्या कर रहा है, जिस प्रकार की नीति अपना रहा है वह खतरनाक है और इससे जो है कि संभल कर रहने की जरूरत। इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है चीन ने तिब्बत पर सेना के माध्यम से कब्जा किया है और 1950 के दशक से तिब्बत और अन्य पश्चिमी राज्यों पर वो धार्मिक और निर्जातीय अत्याचार कर रहा है। अब इस प्रकार की बात कहना किसी स्टेट के खिलाफ ये काफ़ी महत्वपूर्ण होता है और इसी के खिलाफ जो है कि इसी को लेकर क्या हुआ है, अमेरिका और चाइना एक दूसरे के सामने आमने खड़े हो गए। कुल मिलाकर डोनाल्ड ट्रंप का जो कार्यकाल बचा हुआ लगभग डेढ़ से दो महीने का बचा हुआ है, लेकिन जाते जाते हुआ चाइना को तिब्बत के मुद्दे पर बता देना चाहते हैं कि वह ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर वो कभी भी क्या हो सकते हैं, पूरे ग्लोबल वैश्विक एकजुटता ले सकते हैं। और हकीकत भी यही है, तिब्बत का जो मुद्दा है वह काफ़ी महत्वपूर्ण मुद्दा है और इस मुद्दे पर जो है कि चाइना को घेरने के लिए अगर भारत का भी समर्थन मिल जाता है तो चाइना बहुत ज़्यादा घिर जाएगा। जैसे कि आपने देखा होगा जम्मू कश्मीर के मुद्दे को आप देख लीजिए या सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट के मुद्दे को ले लीजिए, पीओके के मुद्दे को ले लीजिए, हमेशा क्या होता है कि चाइना भारत के अगेंस्ट में बोलता रहता है, पाकिस्तान के समर्थन में बोलता है। तो कई समीक्षकों का मानना है कि अगर जो बिडेन, जो कि अमेरिका के अगले राष्ट्रपति बनने वाले हैं, अगर उनकी भी पॉलिसी चाइना के लिए ऐसी ही रहती है तो भारत को भी क्या करना होगा, यहाँ पर चाइना को कंट्रोल करना आसान हो जाए। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे टॉपिक की ओर, जो कि भारत में तेल और गैस उत्पादन के बढ़ाने के प्रयास से संबंधित। थोड़ा सा मैप देखिए, मैप इसलिए देखना है जिससे हम टॉपिक पर आ, कमांड अपनी मजबूत कर सकें। अब इंडिया का ये जो मैप है इसमें थोड़ा सा जो इंडेक्स है इसमें देखिए, इसमें आपको पता चलेगा कि कुछ एरिया है और जो एरिया मैं बता रहा हूँ बस उसको देखने का प्रयास करिए, पूरे मैप को मत भी देखिए। आप देखिए थोड़ा सा राजस्थान का जो पश्चिम वाला क्षेत्र है उसको देखिए, फिर गुजरात का वाला क्षेत्र देखिए, फिर उसके बाद गुजरात का जो कोस्टल एरिया है उसको देखिए, महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा और केरला का जो कोस्टल एरिया तटीय क्षेत्र इसको देखिए, फिर इधर से आप जो है कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, फिर जो है कि उड़ीसा होते हुए वेस्ट बंगाल होते हुए इसको देखिए, और फिर आप असम व घाटी वाला जो क्षेत्र इसको देख लीजिए, और फिर यहाँ पर आप जो है कि थोड़ा सा वेस्ट बंगाल से ऊपर बिहार, उत्तर प्रदेश वाला जो क्षेत्र है, हिमालय से लगा हुआ जो क्षेत्र, इसको देखिए। तो इन क्षेत्रों को अगर आपने देखा और कुछ यहाँ पर जो कृष्णा गोदावरी की जो घाटियाँ हैं इनको भी देख लीजिए। एक और मैप के माध्यम से हम आपको दिखाने का प्रयास करते हैं, इस मैप को भी देखिए। जैसे आप देखिए राजस्थान को आप थोड़ा सा देख लीजिए, गुजरात के क्षेत्रों को देख लीजिए, और यहाँ पर जो इंडेक्स बना हुआ इसको देखिए तो आपको कुछ एरिया दिखाए गए हैं जहाँ पर कोयला मिल सकता है, पेट्रोलियम मिल सकता है। कुल मिलाकर हमारा जो पूरा फोकस रहेगा कोस्टल एरिया पर रहेगा, इसलिए कोस्टल एरिया को बस आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा किन किन राज्यों का कोस्टल एरिया कहाँ कहाँ पर लगता है, इसी से पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा। तो हुआ क्या है कि भारत में पेट्रोलियम के संदर्भ में कुछ निर्णय लिए गए हैं और उसी चीज़ को हमें समझना है। थोड़ा सा बैकग्राउंड से समझते हैं। भारत में पेट्रोलियम उन अवसादी चट्टानों में मिलता है जो कभी छिछले बेसिन रहे हों या समुद्र में डूबे रहे। अर्थात जो आपको पता है पेट्रोलियम है क्या है, वह जो है कि जीवाश्म है। और जीवाश्मों का निर्माण कैसे होता है, जो अवसादी चट्टानों में जब वनस्पतियाँ जब दब जाती हैं तो उनके सड़ने गलने से क्या होता है, पेट्रोलियम और अन्य जो है कि हाइड्रोकार्बन बनते हैं। तो जो भी एरिया इंडिया के जो खासकर कोस्टल एरिया है, तटीय क्षेत्र हैं, या जो नदी घाटियां हैं, यह क्या है, यहाँ पर जो अवसादी चट्टानें मिलती हैं, यहाँ पर क्या अगर आप देखेंगे तो पेट्रोलियम या गैस के रिसोर्सेस आपको मिलेंगे। अर्थात पूरे इंडिया में अगर इन क्षेत्रों को देखना हो कि कहाँ कहाँ पर ये मिल सकते हैं तो आपको ये ढूंढ लेना होगा कि अवसादी चट्टानें कहाँ कहाँ मिलती हैं, वहीं इनकी उपलब्धता सुनिश्चित हो जाएगी। भारत में गंगा ब्रह्मपुत्रा का जो घाटी है, जैसा कि हमने असम वाला एरिया आपको दिखाया, पश्चिम बंगाल वाला एरिया दिखाया, पूर्वी और पश्चिमी महाद्वीपीय मग्न तट। तो देखिए महाद्वीपीय मग्न तट शब्द जो है उसको समझ लीजिए। जैसे देखिए यहाँ पर देखिए आप गुजरात से लेकर अगर आप देख पा रहे होंगे तो केरला तक का जो क्षेत्र है, इसके बगल में ये देखिए जो लाइन खिंची हुई ना, इससे जो सटा हुआ क्षेत्र है इसको बोलते हैं महाद्वीपीय मग्न तट। देखिए मग्न तट को मैं आसान शब्दों में अगर आपको समझाने का प्रयास करूँ तो आपके हाथ में अगर कोई कॉपी है, कोई किताब है, तो उसका जो लास्ट एरिया जहां पर मतलब वो पूरा के जैसे कॉपी पिता कॉपी और जो भी किताब है उसका एक एरिया होगा, तो उसके जो किनारे का जो भाग है, किनारे से का जो भाग है उससे आगे का जो भाग बोलेंगे वह क्या होगा, उसका मग्न तट होगा। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या होता है कि यह जो आपका कोस्टल एरिया है, तो कोस्टल एरिया से तटी जो कि समुद्र की ओर जब जाते हैं तो आपको पता है अचानक तो गहरा खाई मिलता नहीं है। जैसे हम देखिए यहाँ पे मैंगलोर पर खड़े हैं, मैंगलोर से अगर हम पश्चिम की ओर जाएं तो क्या हम डायरेक्ट समुद्र में बहुत गहरे हम चले, धीरे धीरे गहराई बढ़ेगी ना। तो इसी तरह से ये जो तटीय क्षेत्र कोस्टल एरिया है, जब इससे हम क्या करते हैं समुद्र की ओर बढ़ते हैं, तो यह जो एरिया है जो स्थल से लगा हुआ और समुद्र से चिपका हुआ जो एरिया है, किनारे वाला एरिया है, इसी को बोलते हैं महाद्वीपीय मग्न तट।
मग्न मतलब क्या होता है? डूबा हुआ, और किसका? महाद्वीप का। तो जो महाद्वीपीय मग्न तट हैं वहाँ पर ज़्यादा पाए जाते हैं, चाहे वो पूर्वी महाद्वीपीय मग्न तट हो या पश्चिमी। तो हमने जैसा कि बताया आपको कि गंगा ब्रह्मपुत्रा का जो घाटी क्षेत्र है, पूर्वी और पश्चिमी तटी मग्न तट जो है जिसको कॉन्टिनेंटल शेल्फ इंग्लिश में बोलते हैं, गुजरात का जो मैदान है, थार मरुस्थल है, जो द्वीपीय क्षेत्र हैं, यहाँ पर आपको ऐसी अवसादी चट्टानें मिलेंगी जो कि नवीन है, जिसमें जीवाश्म पाए जाते हैं। इसी के कारण इन्हीं क्षेत्रों में पेट्रोलियम या फिर प्राकृतिक गैस के मिलने की संभावना क्या होती, ज़्यादा होती। जब हम आज़ाद हुए तो हमारे पास जो है कि एक ही जो है कि तेल शोधक क्षेत्र था या तेल उत्पादन क्षेत्र था, वह था असम के डिगबोई में। लेकिन हमको पता था कि अगर हमें तेज़ी से विकास करना तो अधिक तेल और गैस की आवश्यकता होगी, इसीलिए 1956 में हमने क्या किया, प्राकृतिक गैस आयोग ONGC की स्थापना की। और इसको हमने कहा कि आप क्या करिए, उन क्षेत्रों का पता लगाइए जहां पर प्राकृतिक तेल और गैस मिल सकते हैं और फिर हम उनका उत्खनन करें। धीरे धीरे क्या हुआ कि यहाँ से विस्तृत और व्यवस्थित रूप से तेल की खोज और उत्पादन का कार्य हमने प्रारंभ किया। अब जैसा कि आपको पता है कि आज़ादी के बाद हमने गुजरात के कैम्बे की जो खाड़ी क्षेत्र है यहाँ पे पेट्रोलियम तेल को खोजा, लेकिन जो महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल हुई वह हुई जो मुंबई हाई का क्षेत्र है वहाँ पर जो हमने तेल का उत्पादन करना प्रारंभ किया और मुंबई हाई से ही सबसे ज़्यादा तेल का उत्पादन हम कर रहे हैं। भारत में तेल भंडार के मुख्यतः तेरह बेसिन हैं। पहला है आपका गुजरात का कैम्बे बेसिन, असम आराकान पट्टी क्षेत्र, मुंबई का अपतटीय क्षेत्र, राजस्थान थार क्षेत्र, Krishna basin, Godavari basin, Kaveri basin, Bengal वाला क्षेत्र, कच्छ का सौराष्ट्र, कच्छ और सौराष्ट्र वाला क्षेत्र, केरल कोंकण का मैदानी क्षेत्र और महानदी बेसिन वाला क्षेत्र। तो कुल मिलाकर यहाँ पर यह क्षेत्र हैं जहाँ पर आपको क्या मिलता है, प्राकृतिक तेल मिलता है। ऐसे ही प्राकृतिक जो गैस के भंडार इन्हीं क्षेत्रों में लगभग देखने को मिलते हैं। अधिकांश जो प्राकृतिक गैस के भंडार मिलते हैं वो प्राकृतिक तेल अर्थात जो क्रूड ऑयल हम निकालते हैं उन्हीं के साथ मिलते हैं, कहीं कहीं स्वतंत्र रूप से, अर्थात ऐसे स्थान पर भी मिलते हैं जहां प्राकृतिक तेल नहीं है। लेकिन फिर भी अगर हम ओवरलैप दोनों मैपों को करें तो हमें पता चलेगा उन्हीं क्षेत्रों में लगभग मिलते हैं। भारत में प्राकृतिक गैस के भंडार त्रिपुरा, राजस्थान, गुजरात के कैम्बे खाड़ी, मुंबई हाई, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के जो अपतटीय क्षेत्र ऑफशोर अर्थात जो तट से लगे हुए क्षेत्र हैं वहां पर मिलते हैं। और इन्हीं क्षेत्रों में मैंने आपको क्या बताया, तेल की उपलब्धता बताया। भारत में तेल और प्राकृतिक गैस के क्षेत्र जो सीमित हैं और सीमित होने के साथ ही साथ क्या है, ये जो हाइड्रोकार्बन इनमें मिलते भी हैं, अर्थात जैसे हमने बताया कि मुंबई हाई से लेकर कृष्णा, कावेरी, गोदावरी बेसिन, थार का जो मरुस्थल से गुजरात के क्षेत्र है, तो वहाँ पर एक तो हमें कम क्षेत्र में क्या हुआ है, मिला हुआ है, इनके रिजर्व मिले हुए हैं, लेकिन रिजर्व के अंदर जो तेल है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है। और इसी के कारण अगर हम देखें तो भारत में कच्चे तेल का जो अनुमानित भंडार है वो काफ़ी कम है, लगभग पाँच सौ पंचानवे मिलियन टन है, जबकि प्राकृतिक गैस का जो भंडार है लगभग 1340 बिलियन क्यूबिक मीटर है। ये 2019 के आंकड़ों के हिसाब से है, जो कि अपडेटेड है, सबसे लेटेस्ट। वर्ष 2019 के आंकड़ों के अनुसार भारत में कच्चे तेल की उपलब्धता सर्वाधिक जो पाई जाती है जो पश्चिमी अपतटीय क्षेत्र है, जिसको हमने कहा था महा पश्चिमी महाद्वीपीय मग्न तट, अर्थात जो स्थल से लगा और समुद्र से लगा हुआ क्षेत्र है, जो ऑफशोर क्षेत्र है, जो तटीय क्षेत्र है, यहाँ पर सर्वाधिक मिलता है क्या चीज़, कच्चा तेल और जो गैस, ये मिलता है लगभग 40 प्रतिशत। इसके बाद जिसका स्थान आता है असम का आता है 27 प्रतिशत, फिर गुजरात का आता है, फिर जो कि पूर्वी अपतटीय क्षेत्र जो कि इसमें 7 प्रतिशत, राजस्थान, तमिलनाडु और जो है कि आपका फिर आंध्र प्रदेश का एरिया आता है। ये वह क्षेत्र हैं जहां पर सर्वाधिक हम उत्पादन कर रहे हैं। इनको जोड़ेंगे लगभग 100 परसेंट आपका हो जाएगा। आपको पता है कि बढ़ती जनसंख्या और आवश्यकता के कारण हमें क्या होगा, तेल और गैस की जो हमारी मांग है वो बढ़ी है। लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि वर्ष 2012 से भारत में वार्षिक स्तर पर प्रत्येक साल 2.1 प्रतिशत की दर से जो है कि इसका उत्पादन घट रहा है, अर्थात तेल उत्पादन प्रति साल लगभग 2.1 प्रतिशत की दर से घट रहा है, जबकि क्या होना चाहिए था, बहुत तेजी से बढ़ना चाहिए था, हम बढ़ा भी नहीं पा रहे, उत्पादन क्या हो रहा है, कम हो रहा है। वहीं मई 2020 में अगर देखें तो आपको पता चलेगा पिछले साल अर्थात मई 2019 से अगर तुलना करेंगे तो आपको पता चलेगा मई 2020 में जो उत्पादन हुआ है वह मई 2019 की तुलना में सेवन दस, सेवन पॉइंट वन प्रतिशत कम हुआ है। ओवरव्यू अगर करें तो सात प्रतिशत क्या हुआ है, कम हुआ है। आप समझिए सात प्रतिशत कितनी बड़ी गिरावट के, जबकि उत्पादन क्या है, जो है कि होना चाहिए था ज़्यादा, लेकिन क्या हुआ, उत्पादन धीरे से तेजी से क्या हो रहा है, कम हो रहा है। इस कारण भारत की जो, जब हम क्या करेंगे, हमारी मांग बढ़ रही है, उत्पादन हम कम करेंगे तो हमें क्या करना होगा, आयात करना होगा। और इसी के कारण हम क्या करते हैं, बड़ी मात्रा में हम आयात करते हैं। और आयात का जो प्रतिशत है, जहां वर्ष 2012 में हम इक्यासी दशमलव आठ प्रतिशत आयात करते थे तेल का, अब हम करते हैं वर्ष 2020 में 89 पॉइंट लगभग। अब समझ सकते हैं कितना ज़्यादा है। इससे क्या होता है, जब हम तेल का आयात करते हैं तो हमारी विदेशी मुद्रा भंडार क्या होता है, कम होता है, क्योंकि हमें जो भुगतान करना होगा डॉलर में करना होगा, विदेशी करेंसी के रूप में करना होगा। तो उत्पादन कम होने का जो प्रमुख कारण ये है कि हमारे यहाँ तेल और प्राकृतिक गैस की खोज में क्या हुई है, कमी आई है। अर्थात हमने जो नए एरिया हैं उनको डिस्कवर नहीं किया है, या फिर अगर हमने खोज भी लिया है तो उस पर हम बहुत ज़्यादा निष्कर्ष पे नहीं पहुँच पाए कि कितना उसमें भंडार है, क्या उसमें उत्पादन हम अभी नहीं प्रारंभ कर पाए हैं, जिसके वजह से क्या है कि जो नए एरिया से तेल प्राप्ति है वह रुक गई है। अर्थात 2012 से हम लगातार जो है कि नए एरिया नहीं खोज पाए हैं, उत्पादन के नए केंद्र हम नहीं बना पाए हैं, जिसके वजह से क्या है, उत्पादन ठप हुआ। अर्थात अगर हम देखें तो नए क्षेत्रों का नहीं पता लगाया जाना और जिन क्षेत्रों में पहले से हमने पता लगा लिया था कि यहाँ पर तेल मिलने की संभावना है, चाहे कृष्णा बेसिन हो, गोदावरी बेसिन हो, महानदी बेसिन हो, उसमें अभी हम क्या कर पाए, वाणिज्यिक उत्पादन प्रारंभ नहीं कर पाए। वाणिज्यिक उत्पादन प्रारंभ ना कर पाने का कारण यह है कि हमने ये तो पता लगा लिया कि यहाँ पर है, लेकिन हमें एक्यूरेट नहीं पता कि आखिर है कितना, हम उत्पादन करेंगे कितना लागत आएगा, और जब हम लागत आएगा तो हमें कितने में पड़ेगा, क्योंकि है क्या जमीन के अंदर दबा हुआ है और अगर हमें उत्पादन को व्यवहारिक बनाना है, मालूम चला हम वहाँ से जो पेट्रोलियम निकाल रहे हैं वो इतनी गहराई पे है या इतनी कम मात्रा में है कि जितना हमने उसमें इन्वेस्टमेंट किया अगर वो निकल भी जाता है तो सौ सवा सौ रुपये लीटर बैठता है, तो किसी काम का वह नहीं होगा। इस कारण से क्या है, उत्पादन धीरे धीरे कम हो रहा है। उत्पादन जहाँ हो भी रहा है वहाँ पे अब क्या हो रहा है, अधिक गहराई से तेल निकालना पड़ रहा है। अर्थात पहले जब हमने खोजा था या जब हमने निकालना प्रारंभ किया था ऊपर की परतों में मिल गया, अब क्या है ऊपर की परतों से जो हमने निकाल लिया था अधिक गहराई से निकालना पड़ रहा है। अधिक गहराई से निकालने का मतलब अधिक खर्चा आएगा और वह क्या हो रहा है, महँगा हो रहा है, जिसके कारण जब महँगा होगा तो क्या होगा कि लोग जो उसमें इन्वेस्टर हैं, चाहे वो सरकारी कंपनियाँ हैं प्राइवेट कंपनियाँ हैं, वो उत्पादन नहीं करेंगे क्योंकि वो क्या होगा, उससे घाटा होगा। तो ये भी एक कारण है। इसके अलावा ये भी है कि हमारे यहाँ जो ये जो ऑयल का और नेचुरल गैस का जो क्षेत्र है, इसमें आप देखेंगे O N G C, Indian Oil Corporation जो है कि जो सरकारी कंपनियाँ हैं उनकी ही भागीदारी ज़्यादा दिखाई देगी, प्राइवेट कंपनियाँ इसमें नहीं उतरें। कारण ये भी है कि बड़ी मुश्किल से उनको लाइसेंस मिल पाता है। दूसरा ये है कि इसमें बहुत लंबे समय तक जो है कि आपको कार्य करने के बाद उत्पादन प्रारंभ होता है और ये भी अभी हम फिक्स नहीं कर पाएंगे कि किस एरिया में कितना मिलने की संभावना है, इसलिए कोई पैसा इसमें फंसाने का प्रयास नहीं कर रहा। इंडियन ऑयल लिमिटेड ने इस संदर्भ में अब महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए क्या किया है, 220 करोड़ रुपए का एक सीस्मिक कैंपेन प्रारंभ किया है, जिसके माध्यम से उड़ीसा के महानदी बेसिन में तेल और प्राकृतिक गैस का पता लगाया जाएगा। अब प्रश्न आएगा सिस्मिक कैंपेन क्या है, तो अब देखिए होता क्या है कि जो भूकंपीय तरंगें होती हैं वो भूकंपीय तरंगें ठोस में अलग गति और व्यवहार प्रदर्शित करते हैं, द्रव में अलग करती हैं, और जो दोनों के बीच का अगर कोई प्लाज्मा वाला मटेरियल उसमें अलग जो है कि अपनी प्रवृत्ति प्रदर्शित करते हैं। तो होता क्या है कि जैसे आपको पता है कि हमारी पृथ्वी अंदर से कैसी है, इसका पता हम कैसे लगाते हैं, भूकंपीय तरंगों के जो व्यवहार से। अर्थात भूकंपीय तरंगों के व्यवहार से हम क्या होते हैं, पृथ्वी के अंदर की चीज़ों का पता लगाते हैं। ठीक इसी तरह से यहाँ पर क्या हुआ किया गया है कि एक सिस्मिक कैंपेन चलाया जाएगा उड़ीसा के महानदी बेसिन में, और यहाँ पर क्या किया जाएगा कि कुछ जो है कि सीस्मिक वेव अर्थात भूकंपीय तरंगें कृत्रिम तरीके से उत्पन्न की जाएंगी और फिर उनको देखा जाएगा, रिकॉर्ड किया जाएगा तरंगें कितनी गति से चल रही हैं, क्या व्यवहार प्रदर्शित कर रही हैं, क्योंकि अभी तक हम लोगों को ये पूरी तरह से हम लोग बना पता कर चुके हैं कि आखिर भूकंपीय तरंगें किस माध्यम में कैसा व्यवहार करती हैं, तरल, ठोस, तेल किस रूप में किस प्रकार का व्यवहार कर। स्वाभाविक है जब हम क्या करेंगे, भूकंपीय तरंगों को प्रोड्यूस करेंगे, उनकी मैपिंग करेंगे, तो उससे क्या होगा, हमें पता चल सकता है कि आखिर तेल है तो कितना गहराई पर है, कितना हो सकता है, क्योंकि भूकंपीय तरंगे जैसे जैसे पास होंगी, जैसा जैसा स्ट्रक्चर मिलेगा, चाहे चट्टान का हो, तेल का हो, पानी का हो, सब कुछ आके वो क्या करेंगे, बताएंगे। बताने का मतलब है उनको हम क्या करेंगे, डिकोड करेंगे और उनकी जो व्यवहार के आधार पर हम अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो क्षेत्र, चाहे महानदी बेसिन वाला क्षेत्र हो या उसके समीपवर्ती क्षेत्र हो या जो भी क्षेत्र हो जहां पर हम उत्पादन अभी नहीं कर पा रहे थे, वहां पर क्या होगा, हमें एग्जैक्ट डेटा पता होगा, हमें पता चल पाएगा कि हम वहां से उत्पादन कर सकते हैं, कितना व्यवहारिक होगा कि नहीं। इसी के कारण ये कैंपेन चलाया गया। महानदी बेसिन तेल और प्राकृतिक गैस के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण माना जाता है, लेकिन उसके दोहन और भंडार में हम बहुत अध्ययन नहीं कर पाए थे और इसके लिए जो कैंपेन है काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। वर्ष 2016 में हाइड्रोकार्बन के देश में उत्पादन और निष्कर्षण को बढ़ावा देने के लिए नेशनल सिस्मिक प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था, लेकिन ये ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ था। अब ये कहा गया है कि जो घटता हुआ हमारा तेल का उत्पादन है, गैस का उत्पादन है, ये बहुत बड़ी चुनौती है, इसलिए इंडियन ऑयल लिमिटेड ने कहा है कि नहीं, हम सिस्मिक कैंपेन को बढ़ावा देके हम क्या करेंगे, खोजने का प्रयास करेंगे। इंडियन ऑयल लिमिटेड के इस प्रयास से उड़ीसा के तेल और प्राकृतिक गैस के दोहन का रास्ता खुलेगा, जिससे राज्य को भी फायदा होगा, केंद्र को भी फायदा होगा, रोजगार भी बढ़ेगा, तेल का उत्पादन भी बढ़ेगा और हमारी आयात पर निर्भरता भी क्या होगी, कम होगी। इसी के साथ एक महत्वपूर्ण डेवलपमेंट ये भी हुआ है कि वर्ष 2018 में ओएनजीसी ने पश्चिम बंगाल के अशोकनगर में तेल और प्राकृतिक गैस की उपलब्धता का पता लगाया था। हाल ही में पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने घोषणा की है कि अशोकनगर का तेल और गैस क्षेत्र वाणिज्यिक रूप से दोहन योग्य है। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर इतना ज़्यादा तेल उपलब्ध है कि अगर हम दोहन करते हैं तो हम घाटे में नहीं रहेंगे, हमें काफ़ी सस्ते कीमत पर जो है कि तेल और गैस प्राप्त हो सकता है। और इसका मतलब है कि यह जो हमने क्षेत्र खोजा था वर्ष 2018 में, वह हमारे लिए फ्रूटफुल साबित हो सकता है, नए उत्पादन के सोर्स मिल सकते हैं। हम जब ज़्यादा उत्पादन करेंगे तो यहाँ पर कीमत क्या होगी, कम आएगी और इससे क्या होगा, हमें फ़ायदा मिलेगा। ये उन्होंने घोषणा की। तो इससे क्या होगा कि अशोकनगर जो कि 24 उत्तरी परगना जिले का एक भाग है जो कि कलकत्ता से 47 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर उत्पादन होगा और एक नया एरिया हमारे सामने आया है जो कि जिससे हम उत्पादन कर सकते हैं। कुल मिलाकर एक नए एरिया की खोज की गई है और यहाँ से उत्पादन बढ़ाकर हम जो घटता हुआ उत्पादन है उसको हम गति कर सकते हैं। ठीक इसी तरह से जो महानदी बेसिन है इसमें आने वाले समय में हम जो है कि चूंकि हमें पता है, हमारे पास आंकड़े हैं कि इसमें से क्या होता है, यहाँ पर उपलब्धता है, उसको हम और क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। अब इससे क्या होगा, जो ये अशोकनगर वाला क्षेत्र है यहाँ अनुमान लगाया जा रहा है कि एक लाख क्यूबिक मीटर प्रतिदिन तेल और गैस का उत्पादन यहाँ से किया जा सकता है। एक लाख क्यूबिक मीटर प्रतिदिन तेल और गैस का उत्पादन बहुत बड़ा अमाउंट है और इससे क्या होगा, हमारी आयात निर्भरता घटेगी। आपको पता है कि असम के बाद पूर्वोत्तर का यह दूसरा गैस और तेल ऑपरेटिंग जो है कि फील्ड होगा, अर्थात तेल के फील्ड तो हैं लेकिन ऑपरेटिंग फील्ड नहीं है, अर्थात वहां से निष्कर्षण हम नहीं कर पा रहे। यहाँ से क्या होगा, ये निष्कर्षण होगा। पूर्वोत्तर भारत का यह क्षेत्र सेल गैस के दृष्टिकोण से भी महत्वपूर्ण है। सेल गैस का मतलब यहाँ पर देखा होगा जो आपने मैंने बताया, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा का जो क्षेत्र है, झारखंड का क्षेत्र है, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको पता है कोयला भी मिलता है। तो यहाँ पर दरअसल सेल गैस जो कि कोयले की परतों में मिलता है उसकी भी उपलब्धता है, लेकिन अभी तक हम उसका दोहन नहीं कर पाए। तो इन्हीं प्रयासों के तहत सेल गैस के उत्पादन को भी बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है और आने वाले समय में सेल गैस, प्राकृतिक गैस और क्रूड ऑयल का जो उत्पादन बढ़ेगा, इससे क्या होगा, भारत में जो घटता हुआ उत्पादन है वह क्या होगा, बढ़ेगा। आयात पर निर्भरता हमारी क्या होगी, कम होगी। I hope आप समझ पाए होंगे कि भारत सरकार के द्वारा महत्वपूर्ण प्रयास क्या किए गए। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.